हेलो दोस्तों, नवंबर 2023 का जो है सीपीआई इंडस्ट्रियल वर्कर का इंडेक्स आ गया है और इससे से तय हो रहा है हमारा, क्योंकि सितंबर के सीपीआई का जो इंडेक्स होता है उससे हमारा नवंबर, दिसंबर, जनवरी का डीए तय होता है। और अगर हम देखते हैं तो इस बार 61 स्लैब की बढ़ोतरी आ रही है और ये 61 स्लैब की बढ़ोतरी, एक जो बढ़ोतरी है पूरी 61 स्लैब की, इसमें हमको मिल रहे हैं 4.27%। तो इस 4.27% से हमारे जो स्लैब हो रहा हो जा रहे हैं 693 हो जा रहे हैं और अब हमारा डीए हो जाएगा 48.51। हाँ दोस्तों, पेंशनर के लिए कोई भी चेंज यहाँ पर नहीं किया गया है। दोस्तों, जैसा कि स्क्रीन में आप देख पा रहे हैं, डिफरेंट जो क्लर्क लेवल है और क्लर्क के बाद जो है सबॉर्डिनेट स्टाफ है, उनके लिए यहाँ पर डीए दिया गया है। इसी तरह से अगर हम बात करेंगे 48.51% के हिसाब से हम लोग अपने बेसिक पे पे डीए निकाल सकते हैं और जो स्पेशल पे वगैरह है जिसमें भी डीए मिलता है उस पर भी आप डीए निकाल सकते हैं। दोस्तों, बात करते हैं डीए निकलता कैसे है। अगर डीए निकालने के फॉर्मूले की बात करें तो इसमें क्या होता है कि आपका जो क्वार्टर टू क्वार्टर चलता है, यहाँ पर जुलाई, अगस्त और सितंबर का जो सीपीआई इंडस्ट्रियल वर्कर का इंडेक्स है वो लिख लेते हैं। उसके बाद उसका एवरेज निकालते हैं। एवरेज निकालने के बाद क्या करते हैं, जो हमारा पुराने स्लैब्स थे वो 632 थे, अब जो स्लैब हो गए हैं वो 693 हो गए हैं और एक स्लैब पे जो है 0.07% का होता है। तो 632 स्लैब पर जो थे वो हमारा डीए था 44.24% और 693 स्लैब पर है 48.51। तो डिफरेंस हुआ इकसठ स्लैब का, जो कि बना 4.27%। तो दोस्तों, जो अगला जो डीए आएगा वो आएगा हमारा फरवरी, मार्च और अप्रैल के लिए। उसके लिए हमें देखना पड़ेगा सीपीआई इंडेक्स जो है दिसंबर 2023 तक का। तो दोस्तों, बैंकिंग से संबंधित जानकारी देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आजकल जो है बाइपार्टाइट सेटलमेंट की न्यूज़ हम लगातार देते रहते हैं आपको। और अगर आप JAIIB CAIIB की तैयारी कर रहे हैं, इसके वीडियो भी हमारे चैनल में रखते हैं। और अगर आप फ्री क्लासेस लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे मोबाइल एप्लीकेशन का लिंक दिया गया है, उस मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, जिससे आपको जो है फ्री लिंक भी आपको टाइम टाइम मिलते रहे। तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.